दीपावली की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएँ। Diwali की रात साल की सबसे बड़ी अमावस्या होती है और ये बहुत ही पावरफुल अमावस्या होती है। और दूसरी जो सबसे पावरफुल हम दिन बोलते हैं उसको होली का दिन बोलते हैं। उस दिन साल की सबसे बड़ी पूर्णिमा होती है। तो इस दिन किए गए जाप और जो भी साधना है उसका फल कभी खाली नहीं जाता, उसका कई गुना बढ़कर ही पुण्य मिलता है। तो आप ऐसा क्या करें, क्या टिप्स अपनाएँ कि आपको इस कई बहुत ज़्यादा उसका पुण्य मिले और इस अमावस्या की जो हाई एनर्जी है उसका आपको फ़ायदा मिल सके। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। दीपावली इस बार इकतीस अक्टूबर को तीन बज के तिरपन मिनट से नेक्स्ट डे शाम को छः बजे तक है। तो इस दिन दो दिन दीपावली मनाई जा रही है। तो जैसे जो रात में इकतीस अक्टूबर को पूजा होगी और जो व्यापार वगैरह करते हैं उनके यहाँ दोपहर के वक्त दो से चार बजे के बीच का मुहूर्त है, तो उस वक्त पूजा होगी। तो Diwali के दिन क्या-क्या हम पूजा पूजा में क्या-क्या चीज़ें अपनाएँ और उस की जो एनर्जी है, उसकी जो पावर है, उसका हम अधिक से अधिक लाभ उठाएँ। तो Diwali जब भी शुरू होती है उसके पाँच दिन यम का दीपक जलाया जाता है। कई लोग धनतेरस के दिन जलाते हैं, कई लोग नरक चतुर्दशी के दिन जलाते हैं, लेकिन Diwali में जो यम का जो दीपक है वो पाँच दिन जलाना बहुत ही शुभ माना जाता है और ऐसा करने वालों को के घर के सदस्यों के अकाल मृत्यु से रक्षा होती है और अच्छा स्वास्थ्य प्राप्त होता है। तो आप यम का दीपक सरसों के तेल में चार मुख का दीपक घर के बाहर ज़रूर जलाएं और यम जी से अपने घर के सदस्यों के आरोग्य और अच्छे स्वास्थ्य की प्रार्थना ज़रूर कर लें। इस दिन किया गया जाप जो होता है वो अमोघ होता है, वो कभी खाली नहीं जाता है। तो इस दिन जितना हो सके उतना आप मंत्र जाप करें और दीपावली की रात में कनक धारा स्तोत्र का पाठ पढ़ना बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद माना गया है। तो आप कनक धारा स्तोत्र का पाठ ज़रूर करें। आप तीन, ग्यारह या एक ही कर सकते हैं, आप अपने श्रद्धा अनुसार उसका संकल्प लेके पाठ करें। दीपावली की रात्रि में माँ काली की भी पूजा की जाती है। अपने घर एविल स्पिरिट और नकारात्मक शक्तियों से बचाव के लिए माँ काली की भी इस दिन पूजा की जाती है। और इस दिन भैरव जी की भी साधना ज़रूर से की जाती है। तो भैरव जी की साधना के रूप में आप भैरव चालीसा का पाठ कर सकते हैं। और आपको मैंने यम का दीपक बता दिया, भैरव जी की क्या चालीसा आप ज़रूर पढ़िएगा। और एक तीसरा है कनक धारा स्तोत्र। और एक धन की पोटली होती है, वो आपको आसानी से बन जाती है। इस दिन आपको धन की पोटली बनाई जाती है, जिसमें आप पीली कौड़ी और खड़ी हल्दी और पीली सरसों और गोमती चक्र वगैरह इसको माँ सर माँ लक्ष्मी को चढ़ा के और 108 बार ओम कमलाय कमलालय मंत्र या श्री मंत्र का जाप करके उसको सिद्ध करके सुबह उसको उठा के अपनी तिजोरी में रखने से ये आपके जीवन में धन को आकर्षित करती है। तो आज के लिए इतना ही। जय श्री राम।